पापिलर सिंगल उदित नायन के बेटे, गायक और होस्ट आदित नायन की वाईव स्वेता अगरवल जाने इंस्टाग्रम पर एक इमोशनल पोस्ट शेयर किया है स्वेता अगरवल प्रेगनेंट है और जल्द ही मा बनने वाली है स्वेता लगादार आदित्य के साथ की कई तश्विर शेयर कर रही है दोनों पहले बच्चे का स्वागत करने के लिए बेहद उटसाइद है अब स्वेता अगरवल की लेटेस्ट पोस्ट सोशल मीडिया पर वाईरल हो रही है श्वेता अगरवल ने मोनोक्रम तश्विर को शेयर करते हुए कैप्शन में लिखा बेस्ट फ्रेंड बनने से लेकर पैरेंस बनने तक क्या सफर है उनकी तश्विर पर फ्रेंस जम कर कमेंट कर रहे है और उन्हें बधाया दे रहे है अध्ययन सुमन ने इस तश्विर पर कमेंट करते हुए दिल वाला इमोजी शेयर किया है एक फैंस ने कमेंट करते हुए लिखा बेबी जाका बेस अबरी से इंतजार वही एक अन्या यूजर्स ने कमेंट करते हुए लिखा आप दोनों बिस्ट पैरेंस बनेंगे एक यूजर्स ने कमेंट करते हुए लिखा आप दोनों ऐसे ही मुस्कुराते रहें आदिते नायन ने श्वेता के साथ पिछले मेने एक तश्विट शैर करते हुए अनौंस किया था कि उनके घर नन्ना महमान आने वाला है उन्होंने केप्शन में लिखा था स्वेता और में ये शैर करते हुए धन्य महसूस कर रहे हैं कि हम जल्द ही अपने पहले बच्चे का स्वागत करने वाले हैं आदिते नायन और श्वेता अगरवाल ने एक डिसंबर 2020 में साथ फिरे लिये थे शादी के बाद कपल अक्सर साथ में रोमेंटिक तश्वेरे शैर करते थे अब सिंगर ने अपने पीता बनने के बारे में टाइमस ओफ इंडिया से बातचीत की है उन्होंने कहा स्वेता और में अपने जीवन के इस नए चरण की प्रतिक्सा कर रहे हैं मुझे हमिसा से बच्चों का सौक रहा है और मैं किसे दिन पिता बनना चाहता था अब स्वेता को और कम करना पड़ सकता है क्योंकि मैं किसी बच्चे से कम नहीं हूँ वर्फ फरंट की बात करें तो अधीतिया नायन इन दिनों सारे गामा पाक को होस्ट कर रहे हैं बता दे कि आधीतिया ने शापीत, गोलियों की लीला, राम लीला और दिल बेचारा जैसे फिल्मों में अपनी आवाज दी है इसके अलावा उन्होंने मासुम, परदेश, बीबी नमबर वन, ताल, अकेले हम, अकेले तुम, रंगिला जैसे मूवीज में बाल कलाकार के रूप में अपनी आवादी थी अगर वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करो, ऐसा ही नए नए वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन दबाओ ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे